आप सबको मेरा नमस्ते ये जो सेशन है उसमें हम आपको तीन टुटॉल दिखाने वाले हैं एक तो निपल की कंडिशिन्स निपल की स्थितिया एक तो है ब्रेस्ट कंडिशिन्स स्थान की स्थितिया और तीसरा है ये जो आप बहुत सारी मदोस को घृ इन निपल शील्स देते हैं तो उसके क्या गोंप्लिकेशन्सां स्थितिया एक तो वह भी हम लोग है k tut arm पनाया हुआ है कि क्या हमारे पास बहुत तारइ निपल क्यों शील्स की कॉंप्लिकेशन्स आते है तो मुझे बहु ठीक तरह से लाच नहीं करता है तो वो जिफ अगर निपल पे बच्चा जूटता है तो वो निपल है बच्चे की जो दाथ की पीछे जो कड़क भागे वहां पे वो चबाता है, तो वो जब भी वो ऐसे चबाता है तो मा को जो निपल है उसमें बहुत सारी लालाश हो जाती है इंफ्लेमेशन हो जाता है, कभी-कभी इंफेक्शन भी हो जाता है तो वो मैंने बताया हुआ है कभी-कभी मा को फ्लैट निपल होती है जो सपाट निपल होती है कभी-कभी निपल अंदर की और होती है तो बहुत सारे nurses क्या करते हैं वो सिरिंज देते हैं निपल को बाहर निकालते हैं ये करते हैं वो गलत चीज है ठीक है आपको ध्यान में रखना है कि बच्चा एरियुला से दूद खीचता है निपल पे अगर बच्चा रहेगा उसका मुश्यक निपल में रहेगा तो निपल निपल निकाल के निपल निकाल के मलब गलत है यह तो बिलकुल गलत है ठीक है मित्या है ठीक है तो आपको ध्यान में रख रहा है अगर ठीक तरह से आपने ब्रेस्ट को पकड़ा क्रॉस करडल होल में और उसके बच्चा जैसे बड़ा मुझ कर रहा है उसके मुझ में नीचे काला भाग डालेंगे तो निपल है या नहीं है कुछ फरग नहीं पड़ेगा बच्चा निपल पर लाच नहीं कर रहा है एरला पर लाच कर रहा है ठीक है तो यह आपको मैंने टुटॉल में भी दिखाया हुआ है जो दूसर टुटॉल है वो है ब्रेस्ट कंडिशन्स तो ब्रेस्ट कंडिशन्स मतलब कभी कभी मां को गाट होजाती है जबी बच्चा टीक तर से लाच नहीं होता है तबी सारा यह प्रामिम होता है कभी कभी क्या होता है कि मा कभी कभी वो breast pump यूज़ करती है आजकर वो breast pump का बहुत यहां पे भारत में लगवाए हर सारी mother breast pump यूज़ करती है अब को यह बिलकुल आपको बताना है मा को कि breast pump के बिलकुल ज़रूद नहीं है अगर नॉर्मल बच्चा है उसका यूज़ बच्चे का बजन ठीक है सब ठीक है बच्चा अगर भरती नहीं हुआ है तो आपको breast pump लेने की बिलकुल ज़रूद नहीं है अगर बच्चा अश्बल में भरती भी हुआ है तो भी मा अपना दूद हाथ से निकालके बच्चे को दे सकती है तो मैंने देखा है कि जो मदर ब्रेस्ट पंप यूज़ करती है उसको breast abscess और stund के जो infection होने की chance बहुत ज़्यादा है तो आपको पूरा discourage करना है तीसरा tutorial है वो है complications of nipple shield आजकल मैंने देखा है कि बहुत सारे doctors है nurses है वो nipple shield लगा देते हैं उनको लगता है कि अगर nipple नहीं है तो बच्चा दूद नहीं पी सकेगा वो गलत चीज है बिलकुल गलत चीज है एक बर क्या होते है कि एक बार वो बडासा nipple shield उसके मुह में चला गया बच्चा वो nipple shield पे वो चबाएगा दूद दिरे-दिरे कंब हो जाएगा और एक बार वो गलत निपल पे लग गया वो बड़ासा तो उसको को लगता है कि बस nipple breast stunt एसी होना चाहिए और मुख भी वह आधे निपल शील्ड का भी उट इतना चोटा सा है तो बच्छा मुख भी नहीं कोलेगा जैसे बच्छा निपल शील्ड से दूर लेता हिए तो अलग तरह से मुख Perform debt तो आपको मा को एंसे में बताना है कि अगर कोई भी उसे बताए कि निपल शील इस्तेमाल करो निपल फ्लैक निपल के लिए आपको बिल्कुल इसको डिस्करज करना है ठीक है बहुत कॉम्प्लिकेशन्स हैं मेरे क्लिनिक में जबी बच्चे आते हैं मेरे प्रोजेक्ट में भी बच्चे आते हैं जो निपल शील्ड पे जो बच्चे होते हैं बहुत डिफिकल्ट होता है बच्चों को मा के संपे डिर्क लाच कराना ठीक है तो प्लीज आप ये टुटारिल बहुत ध्यान से देखिए और जितनी वी मदर्स हैं प्रेग्निंसी में आप सब को बताएं क निपल शील्ड आपको बिल्कुल योज नहीं करना है ठीक है ठीक है धन्यवाद स्तनपान कराती माओं के निपल की स्थिती पर स्पोकन टुटारियल में आपका स्वागत है इस टुटारियल में हम सीखेंगे दरारों भरे जख्मी निपल और चप्टे या उल्टे निपल के बारे में पहली स्थिती है दरारों भरे जख्मी निपल ये ऐसी स्थिती है जिसमें मा के दरारों भरे निपल से खून आता है और इससे निपल, रूखे और खुजली वाले हो जाते हैं अब हम बात करेंगे उन कारणों की जिनसे दरारों भरे जख्मी निपल होते हैं जैसे कि निपल से स्तनपान कराना, फपूंदी या बैक्टिरिया का इंफेक्शन होना, या हर स्तनपान के बाद निपल को साफ करने की आदत होना, या फिर शिशू की जीप जुड़ी हुई होना, शुरू करते हैं निपल से स्तनपान करवाना, निपल से स्तनपान सबसे पहल जिस वज़े से दरारों भरे सक्मी निपल होते हैं। जिस वज़े से दरारों भरे सक्मी निपल नहीं होंगे। जिस वज़े से दरारों भरे सक्मी निपल होते हैं। अगर मा को फपूंदी या बैक्टिरिया का इन्फेक्शन है तो उसे डॉक्टर को जरूर दिखाना चाहिए। कुछ माएं हर स्तनपान के बाद निपल को साफ करते हैं। इससे निपल रूखे हो जाते हैं। इसलिए इस आदत को बदलना चाहिए। मा निपल को नहाते हुए साफ कर सकती है। पर अगर दरारों भरा निपल हो गया हो तो हर स्तनपान के बाद निपल को साफ करना चाहिए। साफ करने के बाद जखम पर पीछे का दूद लगाना चाहिए। क्योंकि पीछे के दूद में इंफेक्शन से लड़ने और जखम को ठीक करने वाले पदार्थ होते हैं। और ये शिशु के मूँ के किटानू को निपल के दरारों से अंदर जाने नहीं देते। अगला है शिशु को जुड़ी हुई जीब होना। जुड़ी हुई जीब में शिशु के जीब की नोग उसके मूँ के अंदर निचले भाग से जुड़ी होती है। ये आमसिति नहीं है। निपल से स्थनपान अधिक तर जुड़ी हुई जीब वाले शिशु ही करते हैं। अगर शिशु को जुड़ी हुई जीब हो, तो मुँ से स्तन की सही पकड़ के अलावा ओप्रेशन भी कराना चाहिए. और इसके लिए मा को डॉक्टर से मिलना चाहिए. अब हम दरारों भरे जख्मी निपल के इलाज की बात करेंगे. अगर मा को दरारों भरे जख्मी निपल हैं, तो स्वास्त से विका को मा के निपल और स्तन की जांच करनी चाहिए. मा को बताएं कि स्तन पान के पहले अपने हातों से थोड़ा दूद निकालें, इस से स्तन थोड़े नरम होंगे और शिशु सही से जुड़ पाएगा. इसके अलावा दूद हाथ से निकालने की वज़े से निपल में दरारों का इंफेक्शन और सूजन नहीं होंगे. अब मा की मदद करें कि वह शिशु को सही तरीके से स्तन से जोड़ पाए. याद रखें, दूद का बनना कई दफे स्तन पान कराय जाने पर निर्भर करता है. इसलिए मा को स्तन पान बन नहीं करना चाहिए. स्तन पान के समय कम दर्द वाले स्तन से शुरू करें. अगर स्तन्पान के समय दर्द हो तो उसे अपने हाथ से दूद निकाल कर शिशु को चमच या कप से पिलाना चाहिए और जैसे की पहले बताया गया है हर बार स्तन्पान के बाद प्रभावित जगय पर पिछला दूद लगाना चाहिए याद से दरारों भरे जख्मी या सेहत मन निप्पल पर ये सब ना लगाएं जैसे साबुन, तेल, लोशन, बाम या इत्र इन सब से जलन हो सकती है और अगर मा को दरारों भरे जख्मी निप्पल हो तो जादा तकलीफ होगी ऐसा होने पर मा को डॉक्टर या स्वास्त सेविका से मिलना चाहिए दरारों भरे जख्मी निप्पल से बचने के लिए जनम के तुरंत बाद स्तन्पान शुरू कराना चाहिए स्तन्पान के समय शिशू का गहराई से मुह की पकड़ होना जरूरी है अब हम बात करेंगे चप्टे या उल्टे निप्पल के बारे में चप्टे निप्पल स्तन्प के काले भाग में से बाहर की तरफ नहीं निकले होते जबकि उल्टे निप्पल अंदर की तरफ मुड़े होते है मा का ये समझना जरूरी है कि चप्टे या उल्टे निप्पल से स्तन पान में कोई रुकावट नहीं होती क्योंकि शिशु के मुँ की सही पकड काले भाग पर होती है ना कि निप्पल पर मा को चप्टे या उल्टे निप्पल होने पर शिशु के जनम के पहले हफ़ते में मदद चाहिए होती है इस दोरान स्वास्त सेविका को मा को स्तन पर मूँ की सही पकड समझानी चाहिए इस से उसका आत्मविश्वास बढ़ेगा याद रखें अगर मा को चप्टे या उल्टे निप्पल हैं तो असरदार स्तन पान के लिए सही जुडाव है क्रॉस क्रेडल पकड, फुटपल पकड और पीट को पीछे करके आराम से बैटने वाली पकड जैसा कि पहले के टुटॉरियल में बताया गया है, किसी भी पकड में ये जरूरी है कि मा स्तन को सही से पकड़े जहां शिशु के होंट और मा की उंगलियां एक ही दिशा में हूँ ध्यान दें कि मूँ की गलत पकड से निप्पल को चोट लगती है याद रखें, दूद की बोतल और प्लास्टिक के निप्पल इस्तेमाल ना करें इनसे शिशु को चप्टे या उल्टे निप्पल से स्तन पान करने में मुश्किल होगी मा कई बार शिशु को अपने बिना कपड़े पहने हुए शरीर के करीब रखे इस से मा में ओक्जिटोजिन बनेगा और दूद आराम से निकलेगा हमेशा याद रखें कि मुँ की सही पकड़ से निप्पल की हर परिशानी को दूर रख सकते हैं अब स्तन पान कराती माउं के निप्पल की स्तिती पर ये स्पोकन टुटॉरियल यही खत्म होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूं हम से जोडने के लिए धन्यवाद निप्पल शिल्ड के इस्तमाल से होने वाले नुकसान पर बने स्पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है इस टुटॉरियल में हम जानेंगे निप्पल शिल्ड के इस्तमाल से होने वाले नुकसान परियाप्त दूद पिलाने के सुझाओ चलिए शुरू करें दूद पिलाने में निप्पल शिल्ड का इस्तमाल किया जाता है यह निपल के आकार जैसा होता है और प्लास्टीक, सिलिकॉन, लेटेक्स या किसी और पदार से बनता है दूद पिलाते समय यह निपल और स्तन के काले भाग के उपर होता है यह कूछ देर का समाधान है शिशु को मा के निपल को पकड़ने में मदद के लिए निपल शिल्ड आम तोर पर उन माओं को देते है जिनके निपल चपते होते है यह उन माओं को भी दिया जाता है जिनके निपल उलते होते है इन्हे तब भी इस्तमाल किया जाता है जब शिशु अच्छे से निपल से नहीं जुड़ता या उसे चूस नहीं पाता वे माई जिनके निपल फटे होने के कारण दर्द होता है वे दर्द से बचने के लिए इसका इस्तमाल करती है लेकिन दूध पिलाते समय निपल शिल्ड का इस्तमाल करना नुकसान देता है वे शिशू और मा के स्तन के बीच में दूरी बनाते है वे दूद पिलाने को अस्वाभाविक महसूस कराते है स्थन के काले भाग की उत्तेजना को कम करते है यह मा में प्रोलैक्टिन और ओक्सिटोसिन के निकलने में बाधा डालते है प्रोलैक्टिन और ओक्सिटोसिन दूद पिलाने के लिए जरूरी हार्मोन है प्रोलैक्टिन स्तन में दूद के बनने में मदद करता है ओक्सिटोसिन स्तन से दूद को बाहर निकालने में मदद करता है इसलिए निप्पल शिड दूद पिलाने के समय स्तन के दूद को कम कर देता है इससे दूद पिलाने में लगने वाला समय बढ़ जाता है दूद पिलाने के बाद मा और शिशु को ठकान नहसूस होती है जादा समय तक इस्तमाल करने पर शिशु को निपल शिल्ड की आदत पढ़ जाती है शिशु निपल शिल्ड के बिना दूद पीने से इंकार कर देते है शिशु का इस पर निर्भर होना स्तन के दूद की कमी का कारण बन सकता है जो कि ठीक नहीं है समय के साथ यह स्तन के दूद को कम कर देता है इसलिए यह जल्दी दूद छोड़ने का कारण बनता है निप्पल शिल्ड का इस्तमाल करने वाली कई माएं बहुत जल्दी ही शिशु को स्तन पान करना बंद कर देती है निप्पल शिल्ड स्तन के निप्पल को बच्चे के मुह के अंदर तक पहुँचने से रोकता है यह शिशु को मा के स्थन से गहराई से जुड़ने नहीं देता यह बाधा डालता है जब शिशु स्थन को अच्छे तरीके से चूसना सीखता है जब निपल शिल्ड का इस्तमाल होता है तो शिशु के स्थन को चूसने का तरीका बदल जाता है निपल शिल्ड शिशु के चूसने की तेजी को बढ़ाता है यह स्तनपान के दोरान शिशु के आराम करने के समय को भी बढ़ाता है निपल शिल्ड के कारण शिशु ज़्यादा हवा निगल सकता है निपल शिल्ड जादा तर स्थन से गिर जाते हैं जिससे शिशू का दूध पीना रुख जाता है निपल शिल्ड मा और शिशू को सहूलियत का एसास नहीं होने देते इस्तमाल के बाद मा को उन्हें साफ करना मुश्किल होता है जिससे शिशू को infection का खत्रा बढ़ जाता है सही छेद न होने पर निपल शिड में से दूद ठीक से नहीं निकल पाता यह शिशू की थकावट और कम विकास का कारण बन सकता है कभी-कभी गलत माप या आकार के निपल शिड का इस्तमाल किया जाता है वे शिशू की सांस घोट सकते हैं वे मा के फटे निपल का कारण बनते है या उनकी हालत जादा खराब करते है निपल और काले भाग को सिकोडने से निपल में चोट लग सकती है यदि शीशू ठीक से नहीं चूसता है तो निपल शिल्ड की सलाहन नहीं दी जानी चाहिए अभी तक किसी भी खोज में निपल शिल्ड के इस्तमाल के लिए सही तरीका नहीं दिखाया गया है जब शीशु दूद नहीं पीता है, कुछ विशेशग्य निपल शिल्की सला देते है दूद ना पीने का कारण चपते व उल्टे निपल होता है समय से पहले पैदा हुए शीशु के लिए भी इस्तमाल किया जाता है इस्तमाल करने का एक और कारण है शीशू का मा के स्थन को ठीक से न जूसना इसके कुछ अन्य कारण नियूरो मस्कुलर और इंप्रिंटिंग भी है इंप्रिंटिंग एक ऐसी आदत है जो जीवन के शुरुवाती घंटे में होता है शीशू जन्म के बाद स्वाभाविक रूप से मा के स्थन से जुड़ जाता है पर जल्दी से जल्दी अगर स्थनपान न कराया जाए तो शीशू किसी और चीज से जुड़ जाता है जैसे अंगुठ चूसना, बोतल या प्लास्टिक का निपल चूसना आदी इससे शीशू स्थन से दूद पिने में मना कर देता है कभी-कभी किसी मा को तना हो सकता है वह बोतल से दूद पिलाने का सोचती है ऐसे में निपल शिल्ड उसे थोड़े समय के लिए समाधान दे सकता है फिर शिशु को बोतल से दूद पिलाने की जरूरत नहीं पड़ती, उसे एक स्तनपान विशेशग्य द्वारा ठीक से मदद की जानी चाहिए कुछ माएं जादा समय तक निपल शिड का इस्तमाल करना पसंद करना चाहती है उन माओं को शिड मददगार है या नहीं इसकी जांच के लिए उन्हें नियमित जांच के लिए जाना चाहिए ऐसे में शिशु के स्तन से दूद न पिने से जादा खत्रा होता है खुद के बनाए हुए निपल शिड का इस्तमाल नहीं करना चाहिए निपल शिड के इस्तमाल के लिए उसमें कोई तबदिली नहीं करनी चाहिए कभी कभी एक मा निपल शिड का इस्तमाल करने के बारे में पूछ सकती है तो ऐसे में पहले मा से दूध पिलाने का तरीका और दिक्कतों के बारे में पूछना जरूरी है उसके दूध पिलाने के हर एक अनुभव को पूछना चाहिए शिशु के स्तन चुसने के तरीके को ठीक करने की कोशिकों के बारे में पूछना चाहिए फिर मा के स्तनपान की तक्निक को ठीक करने के लिए सुझाव दे निपल शिड सिर्फ एक स्वास्थ सेवक से सलहा लेकर ही शुरू किया जाना चाहिए उन्हें स्तनपान कौशल का विशेशग्य होना चाहिए उन्हें निपल शिड का इस्तमाल करने के फाइदे और नुकसान के बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए उन्हें इसका उप्योग करती हुई मा को नियमित रूप से इसकी जांच करवाने के लिए उसे बताना चाहिए शिशुओं को निपल शिल से दूध पीने की आदत हो सकती है बाद में वे मा के स्तन से बिना शिल के दूध पीने से मना कर सकते है ये भी हो सकता है कि वे बाद में मा के स्तन से गहराई से न जुड़ सके इसलिए पहले 48 घंटों में दोबारा जांचना खास तोर से जरुरी है मा को निपल शिड के इस्तमाल को छुड़ाने में मदद करनी चाहिए कुछ स्वास्थ्यकर्मी माओं की सही तरह से मदद नहीं कर सकते उन्हें उसको स्तनपान विशेशग्य के पास भेजना चाहिए माओं को हमेशा दूद पिलाने का सही तरीका सीखना चाहिए उसे यह पता होना चाहिए कि शिशू को निपल से नहीं बलके निचले एरोला से जुड़ा होना चाहिए इसलिए शिशू के जुड़ने के लिए उबरा हुआ निपल ज़रूरी नहीं होता है अक्सर गेहरे जुडाव से निप्पल स्वाभाविक रूप से बाहर निकल सकता है यह कुछ दिनों में गेहराई से जुडे हुए शिशू के अच्छे से चूसने की वज़े से होता है निप्पल शिड का इस्तेमाल इस प्राकृतिक प्रक्रिया को मुश्किल बना सकता है शिशू के पैदा होने के एक घंटे के अंदर बच्चे को दूध पिलाना जरूरी होता है ऐसा करने के लिए जन्म के एकदम बाद त्वचा से त्वचा का संपर्क कराया जाना चाहिए जन्म के बाद त्वचा से त्वचा के संपर्क को एक दूसरी टुटोरियल में समझाया गया है मा को भी दूध पिलाने का सही तरीका सीखना चाहिए Cross Cradle Hold उनमें से एक है यहाँ पकड अच्छे से शिशू को दूद पिलाने में मदद करेगी भले ही मा के निपल चपते हो इस पकड में स्तन पर मा की उंगलिया शिशू के होटों के बराबर होती है यहाँ शिशू को स्तन से गहराई से जुड़ने में मदद करता है Cross Cradle Hold को एक अन्य टुटोरियल में समझाया गया है स्तनपान कोशल सीखने में मा के धर्ये को प्रोटसाइद किया जाना चाहिए निपल शिल्ड इस्तमाल किये बिना दूद पिलाने की बार-बार कोशिश की जानी चाहिए याद रखे, जनम से पहले 6 मेहनों तक सिर्फ स्तनपान कराना बहुत जरूरी है शिशू के विकास के लिए स्तनपान असरदार होना चाहिए यही स्तनपान तक्निक यह पक्का करेगा कि शिशू को जरूरत के जितना दूद मिले कोई भी आप्राकृतिक चीज कभी भी प्राकृतिक स्तनपान की जगा नहीं ले सकता एक विशेशग्य को हमेशा मा को उचीद स्तनपान कोशल सीखने की सही सीख देनी चाहिए अब यह टुटोरियल यही समाप्त होता है स्तनपान कराती माउं के स्तन की स्थिति पर स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम सीखेंगे स्तनों का कडक होना और उनमें दर्द वाली सूजन होना आए शुरू करते हैं कडक स्तनों से आम तोर पर स्तन प्रसव के बाद तीन से पांच दिनों में कडक होने लगते हैं दोनों स्तन एक साथ ही कडक होते हैं मा को कडक स्तन और भरे हुए स्तनों का फरक समझना चाहिए इसलिए अब हम बात करेंगे कडक और भरे हुए स्तनों में फरक की कड़क स्थन दूद से भरपूर, ठोस, सूजे हुए और दर्द भरे होते हैं उन पर चमक होती है और नसे फैली हुई दिखाई देती है मा को 24 गंटों से जादा तक बुखार रहता है और शिशु को स्थन को मुँँ से पकड़ने में मुश्किल होती है जबकि भरे हुए स्थन एक दम सामान्य होते हैं भरे हुए स्थन बड़े दिखते हैं पर उन पर चमक नहीं होती भरे हुए स्थन में दर्द नहीं होता और इनके कारण बुखार भी नहीं होता अब हम बात करेंगे कि क्यूं कड़क होते हैं स्तनपान कराती माओं के स्तन कड़क स्तन बताई गई वजह से हो सकते हैं अगर प्रसव के तुरंट बाद शिशु को स्तनपान नहीं कराया हो अगर कई बार स्तनपान ना कराया जाए अगर स्तनपान के समय शिशू की स्तन पर सही पकड़ ना हो और अगर मा ने अचानक से स्तनपान बंद कर दिया हो अब हम बात करेंगे कड़क स्तनों के इलाज की पहले मा से उसके हाथ साफ पानी से धोने को कहें और फिर शिशु को मा के इतने करीब लाएं कि वो उसे देख सके, सूंग सके और छू भी सके पर इन सबसे अगर शिशु परिशान हो तो मा शिशु का तौलिया भी सूंग सकती है इसके बाद मा को एक गिलास पानी पीना चाहिए और फिर एक गरम गीला कपड़ा अपने स्तन पर पान से दस मिनट तक रखना चाहिए या फिर गरम पानी से नहाना चाहिए इन सबसे दूद के बाहर निकलने में मदद होती है इसके बाद स्वास्त सेविका को मा से आराम करने को कहना चाहिए क्योंकि ज्ञादा चिंता से लेट डाउन रिफलेक्स पर असर होगा और दूद नहीं निकलेगा अब परिवार का सदस्य या स्वास्त सेविका को मा की गर्दन और पीठ के उपर वाले भाग पर मालिश करनी चाहिए इससे दूद के निकलने में मदद होगी क्योंकि स्तनों और पीठ की नसे एक ही है फिर मा को अपनी उंगलियों से गोलाकार तरीके से अपने स्तन की मालिश करनी चाहिए मालिश से उसे आराम मिलेगा और लेट डाउन रिफ्लेक्स सुधरेगा और इन सब से ओक्सिटोसिन निकलेगा इसे oxytocin reflex या let down reflex कहते हैं oxytocin hormone दूद के निकलने में मदद करता है aeriola को नरम करने के लिए मा को खुद अपने हाथ से थोड़ा दूद निकालना चाहिए इससे शिशुकोस्तन से जुड़ने में आसानी होगी हाथ से दूद निकालते हुए मा को aeriola पर जोर लगाना चाहिए हाथ से दूद निकालने के बाद मा की शिशुको aeriola से जुड़ने में मदद करें क्योंकि शिशुके लिए खुद से जुरपाना मुश्किल होगा कोशिश करें दोनों सनों से स्तनपान कराने की स्तन पान के बीच में मा को गीला ठंडा कपड़ा अपने स्तनों पर 5-10 मिन्टों तक रखना चाहिए या फिर ठंडी बंद गोबी के पते अपने स्तनों पर रखने चाहिए वो बंद गोबी के पते या तो फ्रिज या फिर मिट्टी के घड़े में रख सकती है इन सब से स्तन की नर्मी और पानी वाली सूजन कम होती है और वो कई बार स्तन पान करा सकती है अब हम सीखेंगे स्तनों को कड़क होने से कैसे रोकें पहला शिशु के भूके होने के संकीतों को समझें जैसे हिलना रूटिंग रिफ्लेक्स का बढ़ना रूटिंग रिफ्लेक्स में शिशु अपने गाल या मूँ को चूने वाली हर चीज की तरफ अपने सर को घुमाती है उंगलियों को चूसती है और कुछ देर के बाद रोने लगती है जैसे ही शिशु भूके होने का संकेत दे उसे दूद पिलाएं उसके रोने का इंतजार ना करें ये पक्का कर लें कि स्तन पर उसके मूँ की पकड सही है और वह अच्छे से पी रही है याद से पहले एक स्तन को पूरी तरह खाली करके ही दूसरे स्तन से पिलाएं अब हम स्तनों की ऐसी स्थिती की बात करेंगे जिसे मस्टाइटिस बोलते हैं। इस स्थिती में स्तन का एक हिस्सा लाल, सूजा हुआ और कड़क हो जाता है। मा को बहुत दर्द और बुखार रहता है जिससे वह बिमार महसूस करती है। कई माओं को पहले 6 हफ़ों में कभी भी हो सकता है। कभी-कभी इसे कड़क स्तन भी समझा जाता है। मगर कड़क स्तनों के दौरान दोनों स्तन पूरे के पूरे कड़क होते हैं। जबकि मस्टाइटिस में सिरफ एक ही स्तन के कुछ भाग पर असर होता है। मस्टाइटिस एक कड़क स्तन में हो सकता है य इनका इलाज ना करने पर उनमें मस्ताइटिस हो सकता है। बंद नली ऐसी स्थिती है जब स्तन में से दूद ना निकाला जाए। अक्सर ये नली स्तन के उस भाग में होती है जहां पर गाड़ा दूद जमा हो। इस वज़े से गांट हो सकती है। ये गांट नरम होती है पर इसके उपर की चमडी लाल होती है बंद नलियों और कड़क स्तनों की वज़े से दूद का बाहा ठहर जाता है जब दूद स्तन के किसी भाग की बंद नली में या फिर कड़क स्तन में ठहर जाता है तो उसे स्टैसिस कहते हैं ठेरे हुए दूद को ना निकाला जाए, तो स्तनों के उतक में सूजन हो सकती है, जिसे बिना इन्फेक्शन वाला मस्टाइटिस कहते हैं. पर कभी-कभी स्तनों में बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो जाता है, जिसे इन्फेक्शन वाला मस्टाइटिस कहते हैं. अब बताई जाने वाली स्थितियों में बैक्टिरिया असानी से दरारों में से अंदर जा सकते हैं जैसे कि अगर स्तन पर दरारे हो, मस्टाइटिस का इलाज ना किया हो या फिर देर से इलाज किया हो याद रखे कि Mastitis का इलाज ना किये जाने पर आगे चल कर वहस्तन पर फोड़ा बन जाता है अब हम बात करेंगे किन वजहों से Mastitis होता है Mastitis का सबसे पहला कारण है बार-बार दूद न पिलाना दूद पिलाती मा अगर काम काजी महीला हो तो बार-बार दूद पिलाने में मुश्किल हो सकती है बार-बार दूद न पिलाने की और वज़य हो सकती है मा या शिशु की बिमारी दूसरी वज़य है निपल से स्थन पान जिससे शिशु स्थन को पूरी तरह खाली नहीं करेगा तीसरा है जरूरत से जादा दूद बनना और चौथा है शिशु का दूद छुड़ा कर उसे दूद के अलावा खाना देना पांचवां टाइट कपड़े रात को टाइट ब्रा से स्थन पर जोर पड़ेगा और दूद की नल्या बंद हो जाएंगी छटा है मा को तनाव होना अगर मा को किसी भी तरह का तनाव हो तो इससे लेट डाउन रिफलेक्स पर असर होगा साथवां है निपल में दरारे होना जिससे बैक्टीरिया स्थन के उतक तक पहुँच सकते हैं और इससे मस्टाइटिस हो सकता है अब हम देखेंगे मस्टाइटिस का इलाज कैसे करें पहले वजह को जानिए और फिर इलाज शुरू करें मा को स्तनपान से पहले गरम से लिना चाहिए या फिर गरम पानी से स्नान करना चाहिए उसे स्तनपान पहले प्रभावित स्तन से कराना चाहिए अगर दर्द जादा होने लगे या फिर लेट डाउन रिफलेक्स पर असर हो तो तंदरुस स्तन से शुरू करें याद रखें, बार-बार स्तन पान कराना जरूरी है। अगर जखम निपल या स्तन के काले भाग पर नहीं है, तो मा उसी स्तन से स्तन पान करा सकती है। याद रहे जब भी मा मस्तैटिस वाले स्तन से शिशू को स्तन पान कराए, तो ध्यान से शिशू में इनफेक्शन के संखेतों को देखें। हलके से प्रभावित भाग से निपल की तरफ मालिश करें। और मा को काफी आराम करना चाहिए. अगर तबित जादा खराब हो, तो डॉक्टर को दिखाना चाहिए. ओपरेशन से स्तन के फोडे की पीक निकालनी होगी और मा को दवाई भी देनी होगी. इसके अलावा मा को चाहिए कि वह आराम करे, गहरी सांसे ले. मन को खुश करने वाले गाने सुने और शिशु के बारे में सोचे ताकि लेट डाउन रिफ्लेक्स के शुरू होने में मदद हो. याद रहे, मूँ की सही पकड़ से मस्टाइटिस से बच सकते हैं और बंद नलियों से भी. और इस से शिशु को काफी दूद भी मिलेगा. स्टन के इन सबी स्थितियों से बचने के तरीके हैं सही जुड़ाव और शिशु की स्थिति और बार बार स्टन पान कराना. अब स्टन पान कराती माओं के स्टन की स्थिति पर यह टूटोरियल यहीं खतम होता है. आयाईटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ. हम से जुड़ने के लिए धन्यवाद. आयाईटी बॉम्बे से लिए लेती हूँ.